हरियाणा राज्य से जुड़ी सभी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल pathak paksh को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि खबरों से संबंधित सभी जानकारी आपको मिल सके।
क्या दिक्कत हुई यार पत्रकार बात। डॉक्टर सुरेश बधानिया जी, आजकल एक लॉबी ये प्रचार कर रही है कि मास्क की जरूरत नहीं है इस और ना ही वैक्सीन की, तो आप पहले बताइए कि मास्क कितना जरूरी है।
देखिए, मास्क बहुत ज़रूरी है और मास्क सिर्फ कोविड के लिए ही नहीं, कोविड एक साधारण खांसी जुकाम भी जो आपका वायरस होता है उससे भी बचाता है। तो अगर आप मास्क नहीं लगाते हैं और इससे साधारण खांसी जुकाम भी होता है तो आपके तीन चार दिन खराब हो जाते हैं, तीन चार दिन आपको वर्क से आपको आउट होना पड़ेगा। तो इसलिए मास्क हमेशा रखना चाहिए और हम डॉक्टर लोग हमेशा ऑपरेशन थिएटर में या आई सी यू में रूटीनली मास्क लगाते हैं ताकि पेशेंट को क्रॉस इन्फेक्शन ना हो। तो मास्क हमेशा लगाओ, सोशल डिस्टेंसिंग रखो, जिसको भी खांसी जुकाम है नॉर्मल उससे भी बचने का यही तरीका है जो कोविड से है। और दूसरी बात है वैक्सीन। वैक्सीन देखिए, ये बीमारी अभी जो नया कोविड आ रहा है और अभी बहुत ज़्यादा लोगों में मैं देख रहा हूँ खांसी जुकाम बुखार के, जिसका भी हम टेस्ट करवाते हैं कोविड ही मिलता है। ये यानी कि माइल्ड सिम्टम के साथ में, और ये माइल्ड सिम्टम वैक्सीन की वजह से ही है। तो इसलिए वैक्सीन लगवाना इतना ही इम्पोर्टेंट है जितना मास्क लगाना है।
और ये जो तीसरी डोज आ रही है कि प्रिकॉशनरी डोज है, बूस्टर डोज है, इसके बारे में
देखिए, जो हमारी इम्यूनिटी की मेमोरी सेल होती हैं वो छह महीने के बाद में या तीन महीने के बाद में वीकन होनी शुरू हो जाती हैं, और अगर आप बूस्टर डोज लगाते हो तो एकदम से दोबारा से वो बॉडी को याद आ जाता है कि ऐसा एक इन्फेक्शन वायरस आया है, वो दो दिन के अंदर इम्यूनिटी आपकी एक्टिव हो जाती है। तो बूस्टर डोज लगवाना एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है और मैंने खुद ने बूस्टर डोज लगवाई है, तो अब मैं बड़ा फ्री महसूस कर रहा हूँ, पेशेंट्स को बड़े ओ पी डी में फ्रीली देख रहा हूँ।
ये जो मास्क है अगर ज्यादा लगाते हैं तो कहते हैं ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, क्योंकि मास्क लगाए रखो अननेसेसरी भी तो नुकसान देता है।
हाँ, ये बिल्कुल सही बात है कि जो मास्क जिसको सांस की बीमारी हो उसे नहीं लगानी चाहिए। जिसको सी ओ पी डी हो या हार्ट का फेलियर हो, जिसको सांस चढ़ रहा हो, उसको मास्क नहीं लगाना चाहिए। नॉर्मल आदमी को मास्क जरूर लगाना चाहिए।
आम आदमी को किन कंडीशंस में मास्क उतार देना चाहिए?
आदमी अकेला है तो मास्क उतार दो, किसी भी इन्फेक्टेड पेशेंट के पास में है तो मास्क जरूर लगाओ। और इस बात का जरूर ध्यान रखो कि जिस पेशेंट को सांस की बीमारी है, चलने से सांस चढ़ता है, उसको मास्क नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन की कमी होती है, उसमें मास्क में नुकसान होता है। अदरवाइज नॉर्मल आदमी को मास्क लगाना चाहिए। मास्क वैसे भी बड़ा अच्छी चीज है, ये धूल और गंदगी से बचा के हमारे फेफड़ों को बचाता है। अदरवाइज जैसे सी ओ पी डी नाम की एक बीमारी होती है जिसमें क्रॉनिकली पचास साठ साल की उम्र के बाद में आदमी को सांस की बीमारी हो जाती है, उससे भी ये बचाता है, क्योंकि पॉल्यूशन, डस्ट और गर्द ये रोक लेता, फेफड़ों में नहीं जाने देता, तो फेफड़ों में नुकसान नहीं होता। तो मास्क हमेशा एडवाइजेबल होता है।